Hello everyone, welcome to our YouTube channel Target for IQ. अपनी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bihar Apo 2011 के जो भी एग्जाम में जो भी Evidence Act के जो भी क्वेश्चन आए हैं उन सभी को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है और मेन क्वेश्चन है Indian Evidence Act का कि भाई जो Indian Evidence Act है उसका जो ड्राफ्ट तैयार किया है, जो प्रारूप तैयार किया है, है ना, तो वो किसने किया है? तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? आप सभी को पता होगा कि किसने तैयार किया है, सर जेम्स स्टीफन ने किया है। किसने ड्राफ्ट तैयार किसने किया है भाई? जेम्स स्टीफन ने किया है। तो हमारा आंसर क्या होगा? बी होगा। नेक्स्ट है, एक तथ्य जो उसी समयवार का भाग है, मतलब एक फैक्ट जो उसी ट्रांजैक्शन का पार्ट है। Indian Evidence Act की सेक्शन 6 में कब क्या होगा, रेलिवेंट कब माना जाएगा उसे? तो उसे कब रेलिवेंट माना जाएगा? यद्यपि क्या, चाहे वो क्या नहीं है, चाहे वो विवाद में नहीं है और शायद उसी समय और उसी स्थान में अथवा अलग-अलग समय और अलग-अलग स्थान पर घटित हुआ हो, है ना, चाहे वो उसी टाइम और उसी प्लेस पर घटित हुआ हो, चाहे फिर किसी अलग टाइम और किसी अलग प्लेस पर घटित हुआ हो, तब भी उसे क्या माना जा सकता है, रेलिवेंट माना जा सकता है, जबकि वो क्या है, ट्रांजैक्शन का पार्ट है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की एडमिसेबल, कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड एडमिसेबल कब होगा कि की ग्राह्यता से, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की ग्राह्यता से संबंधित जो धारा है, है ना, साक्ष्य अधिनियम Indian Evidence Act में जो धारा है वो कौन सी है? तो कौन सी है भाई? सेक्शन 65 बी है। कौन सी? सेक्शन 65 बी। तो आंसर होगा हमारा डी। नेक्स्ट है, किसी दस्तावेज की फोटोकॉपी बिना प्रमाणीकरण के गौण साक्ष्य सेकेंडरी एविडेंस के रूप में स्वीकार नहीं की जा सकती है। क्यों नहीं की जा सकती है? अभी रीजन पूछ रहा है कि भाई क्यों नहीं की जा सकती है, क्योंकि ऐसी प्रतीक कठोर अर्थ में गौण साक्ष्य नहीं है, है ना। आंसर क्या होगा हमारा? हमारा आंसर होगा ए। नेक्स्ट है, एक सह अपराधी, एक सह अपराधी जो होगा वो सक्षम साक्षी है। वो कहाँ पर सक्षम साक्षी, कॉम्पिटेंट विटनेस कहाँ पर माना जाता है, कौन सा सेक्शन है इससे रिलेटेड? सेक्शन है 133, 133 में। नेक्स्ट है, एक अपराध की सहस्वीकृति दूसरे सह अपराधी के विरुद्ध ग्राह्य है कि अगर एक अपराधी है, है ना, एक एक्यूज्ड है और वो अगर कोई कन्फेशन करता है तो वो जो दूसरा को एक्यूज्ड है उसके अगेंस्ट कब एडमिसेबल मानी जाएगी। तो इसके बारे में जो प्रावधान, जो प्रोविजन दिए गए हैं वो कौन से सेक्शन में दिए गए हैं? तो वो दिए गए हैं Indian Evidence Act के सेक्शन 30 में। लेकिन कब एडमिसेबल होता है? वो एडमिसेबल तब होता है जबकि दोनों एक्यूज्ड का ट्रायल एक साथ चलाया जा रहा हो, है ना, संयुक्त रूप से, जॉइंट रूप से उन दोनों का ट्रायल एक साथ चल रहा हो, तो तभी एक को एक्यूज्ड का कन्फेशन दूसरे को एक्यूज्ड के विरुद्ध क्या होता है, एडमिसेबल होता है।
नेक्स्ट है, एक सह प्रतिवादी मतलब एक को एक्यूज्ड एक मामले में क्या किया जा सकता है? दूसरे सह, कह रहा है कि किसी भी अपराधी में अन्य सह अपराधी द्वारा प्रतिपरीक्षित नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है, दूसरे सह अपराधी द्वारा प्रतिपरीक्षित किया जा सकता है यदि उनके हित एक समान है। दूसरे सह अपराधी द्वारा प्रतिपरीक्षित किया जा सकता है जबकि उनके हित एक दूसरे के विरुद्ध हैं। दूसरे सह अपराधी के रूप में अधिकार के रूप में प्रतिपरीक्षित किया जा सकता है। तो कब किया जा सकता है? जब किया जा सकता है जबकि दूसरे सह अपराधी द्वारा प्रतिपरीक्षित किया जा सकता है जबकि उनके हित एक दूसरे के क्या हो, विरुद्ध हो। तो आंसर होगा हमारा सी। नेक्स्ट है, पति पत्नी दोनों ही एक दूसरे के पक्ष और विपक्ष में सक्षम गवाह हो सकते हैं। तो ये जो सेक्शन है, कौन सा सेक्शन है ये? सेक्शन है 120, ठीक है, Indian Evidence Act का जो सेक्शन है 120 है। इसमें बताया गया है कि दीवानी और आपराधिक दोनों कार्रवाइयों में जो पति पत्नी है वो एक दूसरे के पक्ष और विपक्ष में क्या हो सकते हैं, सक्षम साक्षी हो सकते हैं। नेक्स्ट है, मुख्य परीक्षण और पुनः परीक्षण के दौरान क्या किया जा सकता है? सूचक प्रश्न क्या पूछे जा सकते हैं? देखिए जो सेक्शन 141 है ये क्या बताता है, सूचक प्रश्न क्या है इसके बारे में डिफाइन करता है, है ना, सूचक प्रश्न बताता है। 142 में क्या बताता है कि सूचक प्रश्न कब नहीं पूछे जा सकते। फिर उसके बाद में है सेक्शन 143, वो क्या बताता है कि सूचक प्रश्न कब पूछे जा सकते हैं, है ना। तो ये कह रहा है मुख्य परीक्षण और पुनः परीक्षण के दौरान सूचक प्रश्न कुछ विषयों के बारे में केवल न्यायालय की आज्ञा से ही पूछे जा सकते हैं, है ना। कब पूछे जा सकते हैं कि केवल कब, जब न्यायालय उसके बारे में परमिशन दे दे तो उन्हें पूछा जा सकता है लीडिंग क्वेश्चन को। ओके, अब देखिए ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83 से जो स्टार्ट है, ये जो क्वेश्चन थे अभी फोर्टी वन Bihar APO जो एग्जाम हुआ था 2011 में उसी के क्वेश्चन थे। अभी जो ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83 से ये 42, 42 वाला जो बिहार एपीओ का एग्जाम हुआ था 2011 में ही, है ना, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देख लेते हैं इन्हें भी। क्वेश्चन है कि Indian Evidence Act 1872 के अधीन हेतु शब्दावली मतलब मोटिव जो वर्ड है वो कहाँ पर यूज किया गया है, तो वो किया गया है वही सेक्शन 8 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस धारा में भारतीय साक्ष्य अधिनियम Indian Evidence Act 1872 के अधीन एक एडमिशन उस व्यक्ति के हित के लिए भी साबित की जा सकेंगी जिसने कि उसे किया था। तो जनरल रूल जो दिया गया है सेक्शन 21 में, उसमें कुछ एक्सेप्शन भी बताए गए हैं, है ना। सेक्शन किसमें, 21 में, तो वहां पर जो एक्सेप्शन बताए गए हैं उनमें उसके हित के हित में भी क्या किया जा सकता है, प्रूव किया जा सकता है।
नेक्स्ट है, अन्य व्यक्ति की राय मतलब अन्य व्यक्ति कौन हुआ? ओपिनियन ऑफ़ एक्सपर्ट, है ना? अन्य व्यक्ति की जो राय है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा 50 के अधीन सुसंगत नहीं होती, जबकि मामला भारतीय दंड संहिता 1860 के अपराधों से संबंधित हो तो वो कौन से अपराध होंगे? तो भाई वो जो अपराध होंगे वो होंगे सेक्शन 494, 495, 497 और 498 के अधीन। नेक्स्ट है पब्लिक डॉक्यूमेंट की परिभाषा Indian Evidence Act 1872 की किस धारा में दी गई है? तो वो दी गई है सेक्शन 74 में। और उसके बाद में सेक्शन 75 क्या है? प्राइवेट डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। ओके, नेक्स्ट है Indian Evidence Act 1872 के निम्नलिखित में से किस धारा के अनुसार राज्य के क्रियाकलापों के बारे में साक्ष्य नहीं दिया जा सकता? तो कौन सा सेक्शन है? कौन सा सेक्शन है? इस सेक्शन है 123। कौन सा? 123। जिसे 121 से क्या दिए गए हैं? विशेष अधिकार दिए गए हैं। नेक्स्ट है भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह में एक पक्षकार अपने ही साक्षी से प्रश्न पूछ सकता है। तो कब पूछ सकता है? जबकि वो क्या हो जाता है भाई? पक्षद्रोही हो जाता है। तो हमारा आंसर होगा सेक्शन 154 के अधीन। ओके, ये जो भी एग्जाम में जो 2011 का 42 वाला एपीओ का एग्जाम हुआ था उसमें जो भी क्वेश्चन Evidence Act के पूछे गए थे वो कंप्लीट हो गए हैं। इसके बाद में हमारा एक और एग्जाम हुआ है उसके बाद में 2013 में, है ना, उसके जो भी क्वेश्चन है उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं। इसके बाद देखिए 2013 के बाद में अभी तक कोई भी एग्जाम नहीं हुआ था Bihar APO का, और अभी जो एग्जाम हो रहा है इसी में क्या सिलेबस चेंज कर दिया है, है ना। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इन्हें भी। नेक्स्ट है Indian Evidence Act 1872 में कुल कितनी धाराएँ एवं कितने अध्याय हैं? बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। 167 क्या है, धाराएँ हैं, टोटल चैप्टर 11 है और पार्ट टोटल कितने हैं, तीन हैं। नेक्स्ट है किसी वाद में एक पक्षकार द्वारा अभिकथित और प्रतिपक्षी द्वारा अस्वीकृत तथ्य को कहा जाता है कि जब एक बात के लिए एक पर एक क्या कर रहा है, एक पार्टी एक्सेप्ट कर रही है, है ना, दूसरी क्या कर रही है, डिनाई कर रही है, तो वो क्या है, वो क्या माना जाता है, विवादक तथ्य माना जाता है। क्या, फैक्ट इन इशू। नेक्स्ट है फैक्ट जो उसी संव्यवहार के भाग होते हैं, सुसंगत होते हैं, कहाँ पर, सेक्शन सिक्स में। नेक्स्ट है ए जो कि जन्म से बोलने में असमर्थ है, अपना साक्ष्य खुले न्यायालय में लिखकर देता है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अनुसार इस प्रकार दिया गया साक्ष्य क्या हो, कैसा साक्ष्य माना जाएगा, कैसा एविडेंस माना जाएगा, ओरल एविडेंस माना जाता है। और कौन कहाँ पर प्रोविजन दिया गया है, सेक्शन 119 में दिया गया है मूक साक्षी के बारे में उपबंध।
नेक्स्ट है, विशेषज्ञ निम्नलिखित में से किस पर अपनी राय देने को सक्षम है? तो कहाँ पर? साइंस के मामले में, है ना, ड्राइंग के मामले में, विदेशी विधि से रिलेटेड कोई मामला है, उपयुक्त सभी में। और कहाँ पर ये बताया गया है? सेक्शन 45 में, ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट। नेक्स्ट है, एक महिला के साथ रेप हो जाता है और वो जाकर कहती है कहाँ पर? पुलिस थाने में कि उसके साथ रेप हुआ है, या पुलिस थाने में या फिर किसी और से कहती है कि भाई उसके साथ रेप हुआ है, लेकिन दो दिनों बाद वह महिला क्या कर लेती है? आत्महत्या कर लेती है। तो महिला का जो ये कथन था, जो स्टेटमेंट था, वो किसके रूप में ग्राह्य हो सकता है? किसके रूप में ग्राह्य हो सकता है भाई? वो वो हो सकता है, जस्ट वेट, देखिए ये जो पूरा नहीं आया इसमें जो ऑप्शन है, तो इसमें देख लेते हैं। पहले कह रहा है कि मृत्युकालीन कथन के रूप में एडमिसिबल होगा, सेकंड कह रहा है मृत्युकालीन कथन के रूप में एडमिसिबल नहीं होगा, थर्ड ऑप्शन है कि केवल तभी मृत्युकालीन कथन के रूप में ग्राह्य है यदि उसकी मृत्यु को रेप की घटना से सीधे जोड़ने वाला कोई साक्ष्य मौजूद हो, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भाई यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर एक महिला का रेप हुआ है ना, और वो कहती है किसी से, उसने कोई एफआईआर नहीं की और बिना एफआईआर किए हुए क्या स्टेटमेंट दे रही है कि ए ने उसके साथ क्या किया है, रेप किया है। दो दिनों बाद वह महिला क्या कर लेती है, आत्महत्या कर ले रही है, है ना। महिला का जो रेप संबंधी कथन है तो वो क्या होगा, केवल तभी मृत्युकालीन कथन के रूप में क्या होगा, एडमिसेबल होगा यदि उसकी मृत्यु को रेप की घटना से सीधे जोड़ने वाला कोई साक्ष्य मौजूद होगा, ठीक है। और अगर वो एफआईआर लिखवा देती तो वो एफआईआर क्या मानी जाती, उसका एफआईआर मृत्युकालीन कथन माना जाता, ओके, डायरेक्टली। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। जितने भी एग्जाम से रिलेटेड, जो भी प्री वाले एग्जाम से रिलेटेड जो भी Evidence Act के क्वेश्चन थे वो सभी कंप्लीट हो गए हैं। Thank you so much.